आज मैं आपको बताऊंगा Facebook Id Ko Private Se Public Kaise Karen, यानी कि अगर आपकी कोई फेसबुक आईडी ओपन करता है, कोई देखता है, तो वो आपकी फेसबुक आईडी वहाँ पे प्राइवेट रहती है, यानी लॉक रहती है, तो उसको आप पब्लिक कैसे कर सकते हो, आइए जानते हैं। तरीका एकदम सिंपल है। सबसे पहले आपको जाना है अपने फेसबुक एप्लीकेशन में। तो फेसबुक को चालू कर लीजिए और फेसबुक को चालू करने के बाद आपके पास इसका होम पेज आ जाता है। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे ऊपर की तरफ तीन लाइन, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा आपका नाम और आपका फ़ोटो, इस पे टच करें, आप इस पेज पे पहुँच जाओगे। अगर यहाँ से नहीं पहुँचते हो तो आप होम ऑप्शन में आओगे, अपने प्रोफाइल फ़ोटो पे टच करोगे तो भी आप इस पेज पे आ जाओगे। तो आप कहीं से भी आ सकते हो, तीन लाइन पे टच करें, अपने नाम पे टच करें, यहीं से आ, आ जाओगे। अब यहाँ पे हमारी फेसबुक प्रोफाइल अभी लॉक है, यानी कि प्राइवेट है। तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ तीन डॉट मिलेंगे या नीचे की तरफ आइए, एडिट प्रोफाइल या तीन डॉट पे टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा अनब्लॉक प्रोफाइल, तो यही है वो ऑप्शन, इस पे टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा अनब्लॉक या ऊपर मिलेगा आपको अनब्लॉक, इस पे टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा अनब्लॉक योर प्रोफाइल, फिर से इस पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए दो या तीन सेकंड का, और आपकी फेसबुक प्रोफाइल अनब्लॉक हो जाएगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है ये थोड़ी देर बाद हटेगी, जैसे कि आधे घंटे में यहाँ से ये हट जाएगी और आपकी फेसबुक प्रोफाइल दस या पंद्रह मिनट बाद पूरी तरीके से पब्लिक हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।